नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Bihar Updates में और आपके साथ मैं हूं तनु। पटना पुलिस ने एक ऐसे गिरोह को गिरफ्तार किया है जो 40 महीने बाद जेल से छूटते ही एक महीने में तीन बड़ी घटना को पटना में अंजाम दिया था। दरअसल पटना के कंकड़बाग में 26 दिसंबर को एक आर्टिफिशियल ज्वेलरी शॉप में लूट हुई थी और लूटपाट के दौरान उसमें काम करने वाले सेल्स गर्ल्स के पति को अपराधियों ने गोली मार दी थी, जिसके बाद आज पटना पुलिस उस लूटपाट और हत्याकांड में तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया है और लूटे हुए सभी आर्टिफिशियल जेवर भी बरामद कर लिया है। वहीं पटना एसएसपी ने खुलासा किया कि यह गिरोह पिछले दिनों पटना में लूटपाट के दौरान एक ट्रांसजेंडर की हत्या कर दिया था। वहीं इस
था उसका कुछ रकम बरामद हुआ है, अड़तीस हज़ार एक सौ पचास रुपये भी बरामद हुए हैं। और लूटा गया सारा आभूषण, चूँकि ये लोग बेच नहीं पाए, इनको समय नहीं मिला, वो सब हम लोगों ने बरामद कर लिया है। और जो गिरफ्तार अपराधकर्मी है, इनका नाम है शंकर कुमार, ये रहने वाला है धनरुआ का। दूसरा है गणेश कुमार, ये भी रहने वाला धनरुआ का, ये दोनों भाई हैं। घर से ये लोग बिल्कुल लावारिस हैं, इनका, इनके पिताजी जो हैं वो ठेला खींचते हैं, गांव से इनका कट ऑफ है और कंकड़बाग में यही पुल के नीचे वो रहते हैं। लेकिन ये दोनों भाई गलत गलत काम में संलिप्त हैं, अपने दोस्तों के साथ रहते हैं, उनके परिवार से कोई लेना देना नहीं है। तीसरा अपराधकर्मी कन्हैया कुमार और शाहरुख, ये नवादा का रहने वाला है, ये भी घर छोड़ के भागा हुआ है और इसका भी घर से कोई लेना देना नहीं है। तो कुल मिला के लोग वैगाबॉन्ड हैं, डेस्परेट अपराधकर्मी थे और इनको पकड़ने से हम लोगों को थोड़ी सी राहत की चांस है। अदरवाइज़ पिछले एक महीने से, हम एक हफ्ते से हम लोग के थोड़े से शांति में इन लोगों ने, इनफैक्ट पब्लिक के लिए भी इन्होंने बहुत ज़्यादा खतरे का माहौल क्रिएट कर दिया था।
ऐसी तमाम ताज़ा खबरों को देखने के लिए आप जुड़े रहें Bihar Updates के साथ। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर भी करें। साथ ही अगर आप हमारे पेज पे पहली बार आए हैं तो हमारे पेज को फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।